हेलो केसे हुआ लोग चलो आज से हम सुर्वात करते हैं हमारे लॉंक कोर्स की तो आप सब लोग से हैं पहले ही बता देता हूँ अच्छे से महनत करना पहले से हो पूरे totally basic से start करेंगे, सभी syllabus totally basic से start करने वाले हैं, अभी हम बात करने वाले हैं, GIOC की general inorganic chemistry के बारे में वो भी पूरा basic से start करेंगे, आपको सब को ये पहला lecture है तो वो 11-12 का रहेगा, लेकिन वो भी आपको देखना है, वो भी आपको अच्छे से देखना है, आपका पूरा complete 11-12 का inorganic revision करना है, complete CSIR net GRF करनी है, आपको gate भी करनी है, उसके लिए आपको कुछ करने की ज़रूतनी सिर्फ जुड़े रहना है, सिर्फ हमारे साथ जुड़े रहना है, हम यहाँ से जो आपको instruction दे, वेसे reading करते जाना है, पूरा आपको reading की strategy भी बताएंगे, कैसे exam के question आ से महनत करनी है, वो भी हम यहाँ से आपको provide करेंगे, कि चलो ऐसे reading करो, हम यहाँ से जो जो एक बात याद रखना, एक बात, डेली का काम, डेली खतम कर लेना, बस इतनी ही बात, डेली का काम, आप डेली खतम करते जाओगे ना, आपकी net आराम से वाक्लियक हो जाएगी, आ लगा दीजिए टाइटल, पहले तो बगवान का नाम लेके, स्री गने साई नमा, स्री गने साई नमा, चलो बगवान का नाम लेके, हम सुरुवात करते हैं, जनरल इन ओर्गेनिक केमेस्ट्री के बारे में, तो टाइटल लगाना है आपको, जनरल इन ओर्गेनिक केमेस्ट जन्रल इन ओर्गेनिक केमेस्ट्री जी ए ओसी का फुल फॉर्म क्या होता है जन्रल इन ओर्गेनिक केमेस्ट्री आपने जी ओसी में पड़ा है जन्रल ओर्गेनिक केमेस्ट्री वेसे ही इन ओर्गेनिक में जन्रल इन ओर्गेनिक केमेस्ट्री तो इसमें पूरे बेजिक के स में हमारा किば 2 किए ओफ एट OPEN किया है हमारा और हिस्ट्री कर ऑफ एटम के भाई यह एटम का मामला क्या है यह एटम है क्या एक चूल में तो यह री हिस्ट्री ओफ payoff arya एक यह वोर्ड आया कहां से बीजा पहले तो एकम वर्ड हमें दिया किस ने तो कभी नाम के साइनटिस्ट थे जो एटम वर्ड आया हमारे पास एटम वर्ड वो किस ने दिया तो कि डेमोक्राटस नाम के साइनटिस्ट थे Is Only by देमोक्रीटस नाम के साइनटिस्ट से हमें इसका इतम जीशा मजा ने क्लेप Julius से कहा ने यह सम्सक्राइब लेंगवेज की और व्यूसोफ एम्होंने रेंः पंफ मतलब क्या है एटमस है उसका मतलब है क्या एटोमोस यानि ग्रीक लेंग्वेज में उसका मतलब एटोमोस का मतलब क्या होता है इन्वीजीबल क्या होता है बया इन्वीजीबल इन्वीजीबल यानि दिखाई ना देने वाला आपको दिखाई नहीं देता वो सा वे एटमोस यानि की एतम यह बई देमोक्रेटस भाई था नहीं देमोक्रेटस भाई इतना बता के चले गई है कि एटम हे वो क्या है इनिवीजिबल है फिर आए हमारे भाई कौन से वाले भाई हमारे भाई आए जोन डालतन जोन डालतन सभी ने आप सभी ने इसका नाम तो सुना होगा जोन डालतन आए ये वाई ये वाई ने हमें एक बात बताई इन्होंने भी डेमोक्रेटस वाली बात को एगरी किया डेमोक्रेटस साइंटिस्ट ने जो बताया था कि एटम हे वो इनिवीजिबल है ये डालतन ने भी उसको accept किया कि चलो एटम invisible है लेकिन उसमें इन्हों ने कुछ और जोड दिया कि बया इन्होंने कहा कि चलो डेमोक्राटस जी आपकी बात सही है कि एटम invisible है लेकिन साथ ही साथ एटम इंडिवीजिबल भी है इंडिवीजिबल का मतलब क्या होता है कि दिखाई ना दे पहले तो इंडिवीजिबल यानि कि दिखाई ना दे इंडिवीजिबल यानि कि आप उसको डिवाइड नहीं कर सकते क्या आप उसे डिवाइड नहीं कर सकते यह इंडिवीजिबल हो फिर इन्होंने एक बात और बताई दूसरा एक पोईट बताया कि आप कोई भी एलिमेंट ले लिजिए दुनिया में से कोई भी एलिमेंट ले लेना कोई भी एलिमेंट चलो मैं ले लेता हूँ क्लोरीन मैंने दो क्लोरीन ले लिए दो एलिमेंट ले लिए सेम एलिमेंट है सेम होगी क्या होगी यहां में लिख सकता हूँ ओल प्रोपर्टीज ओल प्रोपर्टीज आर सेम यहां किन्हों ने बताया डालतन भाई ने बताया पहला पॉइंट इन्हों ने इसा कहा कि एटम इनडिविजिबल है जानि कि एटम का आप डिवाइडेशन नहीं कर सकते दूसरा पोईट इन्होंने ऐसा बताया क्या बताया तो यह दो लेली जीए वो दोनों के दोनों एलिमेंट की सेम एलिमेंट होने चाहिए दोनों की सभी प्रोपर्टी क्या होगी भया सेम होगी सभी प्रोपर्टी क्या है सेम है एसा यह बता दे फिर कुछ समय बाद नया रिसर्च हुआ कुछ समय बाद रिसर्च हुआ तो रिसर्च के दो परान पता चला यह जो बया है ना यह डाल्टन बया यह गलत थावित हुए यह डाल्टन बया गलत थावित हुए totally गलत सावित हुए क्यों कि कुछ समय बाद दिसक्वार हो गया क्या week ठॉट्ड फ्रोट्टोन और न्यू्ट्द हो गई एक स्पाइए तक मतलब क्या हुआ इसका मतलब क्या हुआ कोई भी एटम है उसमें इलेक्ट्रोन भी होगा प्रोटोन भी होगा और न्यूट्रोन भी होगा यानि कि एटम तो डिवाइडेबल है एटम तो क्या है डिवाइडेबल है तीन हिसों में डिवाइडेर हुआ इलेक्ट्रोन प्रोटोन और 2 यूट्रान तीनों ने दिवाइडेसन हो गया तो यह इनकीазд Schulen कई गलत They clean keen की गलत हो गई वह तर्पान प्रॉट्रों की सोज हो को जाने के बाद ये पहला statement गलत हुआ फिर आगे जागे कुछ नएंहीं हमें पता चला हमें पता है कि बया कlorine है ना क्लोरिन भी दो टाइप के है 35 क्लोरिन और 37 क्लोरिन है owed और 37 क्लोरिन दो टाइप के है तो इसका मतलब क्या हुआ देखो तो बया क्या यह दोनों की सभी ब्रोपरटी-चैम है क्या क्लोरिन-35 और chlorine 37 की सभी property सेम है आप कह सकते है हाविया सेम है लेकिन एक property अलग है सभी property सेम है सिर्फ एक ही property अलग है कौन सी वाली atomic mass ये दोनों का atomic mass क्या है atomic mass डिफरंट है ये दोनों का atomic mass क्या है डिफरंट है ये दोनों में सिर्फ atomic mass का डिफरंट है बागी तो सारी property सेम है तो इन्होंने ये statement भी गलत साबित कर दिया ये आईसोटोफ वाली theory ने ये statement भी गलत साबित कर दिया कौन सा इन्होंने एक डॉल्टन भाई ने कहा था न हमें क्या कहा था कि कोई भी element ले लेना कोई भी दो सेम element ले लेना उसकी सभी property सेम होगी लेकिन यहां तो नहीं है आईसोटोफ की research के बाद पता चला कि उसकी atomic isotope यानि की एक दूसरे के atomic mass अलग होंगे तो दोनों के atomic mass तो अलग अलग है तो भया ये डाल्टन तो पूरी तरह से गलत साबित निकला पूरी तरह से गलत साबित हो गया डाल्टन भया तो ये डाल्टन ने एसे दो statement दिये थे वह भी पूरी तरह गलत थे वह गलत कहां से हुए तो इलेक्ट्रोन प्रोट्रोन की सोथ के बाद पहला statement गलत हो गया फिर isotope के सोथ के बाद isotope का research हुआ तब ये statement भी उसका गलत हो गया ये statement भी गलत हो गया चलो आगे बात करते हैं फिर आते हैं हमारे कौन से जे जे थॉम जे जे थॉम्षन ये कब आई है बया जे जे थॉम्षन ने पहला तो काम क्या किया जे जे आप सभी जानते हैं जेखो बया ये पूरा लेक्ट्र बेजिक है 11-12 का ही है सिर्फ आपको थोड़ा थोड़ा बेजिक जो आप भूल गई है वो याद दिलाने के लिए है इसमें क इन्होंने इलेक्ट्रोन की सोध की जे जे थॉम्षन ने कब कि 1897 में 1897 में इन्होंने इलेक्ट्रोन की सोध की यदि आपको कोई ऐसी बेजिक एग्जाम पूछ ले डेजिक जनरल नौलेज के लिए इसी एकजाम आई उसमें पूछ सकते है क्या कि इलेक्ट्रोन की सोध कि इसने की बैया तो जय जय थोंसन ने इलेक्ट्रोन की सोध की तो ये तो बात हो गई इलेक्ट्रोन के बारे में लेकिन कुछ साल बाद ये बैया अपने घर पे नहीं बेठे यह आपने घर पे नहीं बैठे लेबोरेटरी में ही काम करते रहे थॉम्सन भया ने एटम का मोडल दिया फस्ट मोडल ओफ एटम यह थॉम्सन भया है ना इन्होंने हमें मोडल दिया फस्ट मोडल ओफ एटम इन्होंने पहला मोडल दिया, एटम का पहला मोडल देने वाला कौन है भीया, जे जे थॉम्सन भीया है हमारे, इन्होंने ऐशा कहा कि जो एटम है ना, हमारा एटम, ये जो एटम है, वो positively charged and negatively charged में दोनों में equally distributed है, हमारा एटम जो है, वो positively charged and negatively charged दोनों में equally distributed है भीया, देखो, इसोंने शिर्फ ऐसा कह दिया, कि हमारा जो एटम है, वो किसमें है positively charged और negatively charged दोनों में equally distributed है, तो, सिर्फ इतना ही बताए, इन्होंने कुछ और नहीं बताए, कुछ statement ही नहीं दिया, सिर्फ इतना बता दिया, कि हमारा एटम, positive and negatively charged equally distributed है हमारा इतना बता के चले गई है, और ये पहला model है, एटम का, एटम का पहला model है, इस model का नाम क्या दिया था? ये थॉम्शन भया ने, ये model का नाम इन्होंने दिया, Plump Looding Model Plump Looding Model Plump Looding Model यह क्या कहता है Plump Looding Model Thompson भया ने दिया है सिर्फ यह बेजिक ही बात याद रखनी है कि Plump Looding Model किसने दिया तो कि भया Plump Loading Model दिया किसने जैजे थम्षन भया ने कि कौनसी साल में 1904 में 1905 में इन्होंने पहला एटम का मोडल दिया और वो मोडल में सिर्फ एक statement दिया कि positively charge and negatively charge एटम में equally distributed है equally distributed है लेकिन ये पूरा मोडल आखिर में गलत साबित हो गया क्यों ऐसा हुआ आईए देखते हैं देख लेना ये लिख लेना चलो पहले ये लिख लेना क्लम सुम् быстр है लेकिन ये गलत साबित हो गया गलत साबित हुआ क्यों कि कि आखिर में बह्या क्यों ये हमारे आप सभी लोग जानते हैैं हमारे कि रूथरफोर्ड कौन आए भए बाद मा आए हमारे रूथरफोर्ड अर्नेस्ट रोथर अर्नेस्ट रूथर फोड आये अर्नेस्ट रूथर फोड कौन है कौन है अरे आपको मालूम होना चाहिए यह कौन है यह बढ़िया ने न्यूट्रोन की सोद की थी डिस्कवरी ओफ डिस्कवरी ओफ न्यूट्रोन डिस्कवरी ओफ न्यूट्रोन की सोद की थी इन्होंने अर्नेस्ट रूथर फोड ने आपको क्या हमें दिया क्या हमें न्यूट्रोन की सोद करके दिया कैसे सोद किये चलो देखते है इन्होंने एक एक्सपरिमेंट किया इन उन्होंने एक गोल्ड की फोईल ले ली गोल्ड की पतली फोईल ले ली हराम से बहुत ही पतली फोईल गोल्ड की क्योंकि महंगा है न भी या गोल्ड इसलिए वो उन्होंने प्रेक्टिकल करने के लिए एक्स्प्रेमेंट निकलने के लिए बहुत ही पतली फोईल ली और उसमें क्या किया उसमें उन्होंने आल्फा पार्टिकल आल्फा पार्टिकल इस पे इंसर्ट करवाई है कौन से वाले भया आल्फा पार्टिकल आल्फा पार्टिकल इन्होंने इंसर्ट ये गोल्ड की फोल पर करवाई आल्फा पार्टिकल और आप जालते हैं ना आल्फ की फोईल पे insert करवायई यानि कि उस पे मारा किया बहुत सारे अलफा पार्टिकल का गोल्ड की फोईल पे मारा किया तो क्या हुआ अखिर में reason क्या आया तो भया यहां से उस्चे पता चला यहां से उस्चे पता चला कि कितने सारे आलफा पार्टिकल यहां से पास हो गई यहां से चले गई जैसे ही वहां से वह आलफा पार्टिकल गोल्ड की पोल पे इंसर्ट करवा रहा था तब बहुत सारे आलफा पार्टिकल पीछे की और चले गई लेकिन लेकिन यहां से कुछ आलफा पार्टिकल यहां से कुछ आलफ यानि कि reflect हो गए गोल्ड की फोल से अथड़ा कर एक्सिडन्ट होकर फिर से reflect करके अपने घर चले गए तो यहां से रूथरफोर्ड ने एक conclusion निकाला यहां से रूथरफोर्ड ने एक conclusion निकाला कौन सा conclusion तो कि भया इन्होंने ऐसा कहा कि जो हमारा atom है ना हमारा atom उसका बहुत सारा यानि कि उसका जो मास है वो Center में atom के Center में concentrate है मान लीजीये यह हमारा एटम है यह हमारा क्या है एटम है और इसका सारा का सारा मास इसका सारा का सारा मास कहां पर है इसका सारा का सारा मास एटम के सेंटर में है क्या है एटम के सेंटर में है और जो इलेक्ट्रोन है इलेक्ट्रोन की सोथ तो पहले हो गई है इलेक्ट्रोन है वो एसे एसे गूम रहे है और यह जो सेंटर है यह पूरा का पूरा क्या है एटम है बया और यह उसका क्या है सेंटर है तो रूथरफोड ने यहाँ से कंक्लूजन निकाला कहां से तो कि बया उसने पहले गोल्ड की फोल पे हमें alpha particle का मारा चड़ाया बहुत सारे alpha particle मारे कुछ alpha particle तो चले गई है लेकिन कुछ alpha particle reflect होकर फिर से अपने घर में आए फिर से अपने घर में आए तो वहाँ से उन्होंने conclusion निकाला क्या कि atom का जो पूरा मास है न atom का मास atom के center में concentrate है कहाँ atom के center में पूरा का पूरा मास concentrate है तो इन्होंने ये center को नाम दे दिया क्या नाम दिया nucleus ये atom के center को नाम दिया nucleus तो यहाँ से हमें पता चला कि ये क्या है nucleus है ये क्या है nucleus और statement उन्होंने इसा भी दिया कि ये जो भीया पूरे electron है ना ये electron ये nucleus के आसपास नुकलियस के आसपास गूम रहे है दिखाई दे रहा है न आपको यह रहा गूम रहे है देखो यह गूम रहे है नुकलियस के आसपास गूम रहे है कैसे गूम रहे है तो के भया जैसे हमारी पूत्वी हमारे जो अर्थ है न वो सन के आसपास सन के आसपास जैसे गूम रही है सन के आसपास जैसे गूम रही है ठीक वेसे ही यह इलेक्ट्रोन नुकलियस के आसपास गूम रहे है यह इलेक्ट्रोन नुकलियस के आसपास गूम रहे है एसा कि इन्हों ने बताया रूथर पोर्ड ने बताया फिर से एक बाइस रिवाइस कर वाद है रूथर पोर्ड ने क् अब या इलेक्ट्रोन है वो कहा है तो कि इलेक्ट्रोन नुक्लियस के आसपास गूम रहे है कैसे गूम रहे है आप जानते हैं ना रे हम बच्चे थे फॉर्थ या फिप्ट क्लास से हमें पढ़ाया जाता था साइंस में कि यह जो हमारी पूथवी है वो सोर मंडल में सोर प्रशकर लगा रहा है एसा रूथर फोड ने बता दिया तो यह रूथर फोड की कहानी थी बढ़ते हैं आगे फीर आए कोन आए पीर आए रूथर फोड के सिश्य रूथर फोड के ही सिश्य आए निल्स बोहर निल्स बोहर 11 12 में आपने निल्स बोहर का मोडल पढ़ा ही होगा निल्स बोहर का मोडल यह आपने पढ़ा ही होगा और एक बात इधर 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 यह बात यह जो रूथर फोड ने रूथर फोड ने यह मोडल दिया इसका नाम क्या है वह यह रूथर फोड ने जो नाम द भी है वो सोरियो मंडल में गुम रही है ना ठीक वे से ही इलेक्ट्रोन नुकलियस के आसपास गुम रहा है दोनों क्या दोनों एक जैसे गुम रहा है चकर लगा रहा है तो इसके हिसाब से इसका नाम दिया planetary model क्या नाम दिया planetary model तो यदि आपको पूछ ले यदि आपको पूछ ले कि रूथरफोर्ट के model का नाम क्या था तो कि planetary model था वो कहां से है तो कि gold की फोल पर यह गुजरती में है गुजरती के बच्चे alpha prakernan वाला जो प्रयोग है ना alpha prakernan कहते है जिसे यही है यह क्या था कि gold की फोल पर उसोंने apply कर दिये वो सारी बाते कर ली चलो निल्स बोहर के बारे में हम बात करते है कि या निल्स बोहर के बारे में इन्होंने कहा यह किसका निल्स बोहर कौन थे वाया तो कि यह स्टुडेंट ओफ रूथरफोड अब जानते हैं ना आपने महाबारत देखी है कि नहीं देखी है महाबारत में महाबारत में गुरु द्रोन से बढ़कर कौन था गुरु द्रोन से बढ़कर उसका सिस्य अर्जून वो भी उसके आगे था गुरु द्रोन से ज्यादा ताकत वर था वो अर्जून तो यह भी निर्स बोहर भी इन्हों ने भी अपने गुरु के काम में उससे थावड़ी help कर दी गुरु के काम में help कर दी इन्हें गुरु ने रुथरफोड ने हमें अभी अभी बता जाना कि जो हमारा model है ये electron का nucleus है ये atom का nucleus है और इसके आसपास electron गुम रहे है ऐसा किस ने बताया रूथरफोर्ड ने बताया लेकिन निल्स बोहर ने बताया particular कह दिया कि चलो मान लेते हैं गुरुजी आपकी बात सही है कि electron गुम रहे है nucleus के आसपास electron गुम रहे है ये बात आपकी सही है गुरुजी लेकिन electron एसे ही नहीं गुम रहे है electron निश्चित पाथ में गुम रहे है उसकी पाथ है गुमने का वह particular fix है ये जो electron गुम रहे है न उसका पाथ fix है भया इसका पाथ क्या है फिक्स है एसा निल्स बोहर ने बता दिया कि इलेक्ट्रोन पर्टिकिलर पाथ में घुम रहे है एसे ही नहीं घुम रहे है गुरुजी गुरुजी ने तो बता दिया था कि वो सन के आश पास ऐसे चक्र लगा रहा है एसा नहीं है वो इलेक्ट्रोन का जो पाथ है वो फिक्स वो उसी के पाथ में घुमता है यहाँ पे इलेक्ट्रोन है और यह जो पाथ में घुम रहे है उसी पाथ को निल्स बोहर ने नाम क्या दे दिया उसको कह दिया उन्होंने और बीट क्या कहा विया उसोंने और बीट यह पाथ को निल्स बोहर ने नाम दिया और बीट जो पाथ में इलेक्ट्रोन चक्कर लगा रहे हैं उसे और बीट का नाम दे दिया अब क्या होता है यह निल्च बोहर का आपने बहुत सारे पढ़े हैं यह तो सिर्थ बेजिक आपको रिवाइज करने के लिए निल्च बोहर ने यह भी कहा था कि यदि यदि आप यह सबसे अंदर वाल सबसे अंदर वाली जो और वैठी है वहाँ पर जो एलेक्ट्रोन है मैंने उस、、、 इंसरट कर दी विया क्या atrás कर दी उस पर मैंने लाइट उसको यानि कि उसे एनर्जी प्रोवाइड की तो अब इलेक्ट्रोन क्या करेगा अब यह इलेक्ट्रोन है ना एनर्जी गेंड करेगा यह अंदर वाला जी अंदर जाना है तो इसे कुछ एनर्जी इमीट करनी होगी तो ये बात थी निल्स बोहर की निल्स बोहर क्या था रूथर फोड के स्टुडेंट थे इन्होंने पर्टिकुलर कह दिया कि एलेक्ट्रॉन जहां पे भी चकर लगा रहा है उसका पाथ निश्ची थे वया वो में गुम रहा है और वह बात को इन्होंने नाम दे दिया क्या और बीट का नाम दे दिया वह बात को इन्होंने नाम दिया और बीट का तो चलो इतना बेजिक था बया चलो पहले काम किजिए ना ये लिख लीजिए पहले से आप काम किजिए इतना लिख लीजिए फिर हम आग को कह देता हूँ complete आपको लिख के ही तयारी करनी है एसा नहीं कि चलो देख के चले जाते एसा नहीं complete लिख के ही तयारी करनी है तो लिखते ही जाना है साथ में और एक बात साथ में ही रहना है पढ़ाई में साथ ही में ही रहना है डेली तो डेली आपको काम करते जाना है फिर अलफा वाला एक्स्प्रिमेंट किया अलफा पार्टिकल गोल्ड फॉल पे अपलाई किये कुछ पार्टिकल रिफ्रेक्ट हो गए फिर क्या हुआ इन्होंने कंक्लूजन निकाला और कहा कि एटम का जो पूरा मास कॉंसेंट्रेटेड मास है वो एटम के सेंटर में है और एटम के सेंटर को उन्होंने पर्टिकल नाम दे दिया उसे नुकलियस कहा और इलेक्ट्रोन उसके आसपास प्लानेट फॉम में यानि की सोर मंडल में जैसे गूम रहा है वेसे गूम रहा है यह प्लानेटारी मोडल हो गया फिर आया हमारा निल्स बोहर तो चलो ये लिक लेना देखते हैं ये लिक लेना बाद में हम देखते हैं चलो तो चलो अब बात करते हैं आगे अब हमने जो पढ़ा उसमें तीन तीन भया कौन से वाले तीन मोडल हमने पढ़े ना पहला थो लॉंप रूडिंग मोडल पढ़ा दूसरा कौन से पढ़ा प्लानेटारी मोडल और तूसरा निल्स बोहर मोडल ये तीनों में ये तीनों में हमेर एक बात को मनती कौन सी वाली कि हमने जो electron को consider किया है ये तीनों यह मस्ला कूण सा तो कि भया क्षण इंजर भाया कौन सा यह यह पहले तो हम यह तीनों पढ लिए कौन से नेचर में हम्नें सने कंसीडर के लिया पार्टिकल नेचर है फिर आये फिर रॉन्हींजर भईया श्रोडिंजर भईया ने आके बता यहां कि तो पहले श्रोडिंजर के बारे में पढ़ने से पहले पहला उसका टाइटल लगा दीजिए स्रोडिंजर इक्वेशन इसमें क्या है समझे न वजया दियान से समझे न इन्होंने कहा कि यदि आप जानते हैं न कुछ एसा था प्रोटोन और न्यूट्रोन यह न्यूकलियस था यह हमारे एटम मोडर का न्यूकलियस था और इसके आसपास इलेक्ट्रोन ओर्बीट में चकर लगा रहा था इसके आसपास इलेक्ट्रोन ओर्बीट में चकर लगा रहा था तो देखिए यहां रहा इलेक्ट्रोन यह रहा इलेक्ट्रोन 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 यह आसपास ओर्बीट में चकर लगा रहा था लेकिन स्रोडिंज यह चकर लगा रहा है यह गुमते गुमते नुकलियस में इंसाट कर जाएगा कहां यह इलेक्ट्रॉन इसे गुमते गुमते हमारे नुकलियस के अंदर चला जाएगा यदि पार्टिकल नेचर होगा तो क्या पार्टिकल नेचर होता तो वह नुकलियस में चला जाता लेकिन आप जानते हैं यह साथ होता नहीं इलेक्ट्रोन तो फिक्स अपनी ओर्डीट पे ही न्यूक्लियस के अंदर नहीं जाता फिस अपनी ओर्डीट पे चकर लगाता है फिर अपनी ओर्डीट के गुमता रहता है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि स्रोंडिंज बताया कि ियलेक्ट्रेन हेलस है बहुत नेचर इसा लिखता है अम इलेक्ट्रॉन हेच बहुत नेचर वेव नेचर एज गुठ में चला जाहिए लेकिन वो जाता नहीं है तो श्रोणिंजर ने ये प्रूफ कर दिया वया कि ये कौनसा नेचर है वेव नेचर का है अब बात करनी है इलेक्ट्रोन के पोजिशन के बारे में किसके बारे में इलेक्ट्रोन की पोजिशन के बारे में तो आपने वो wave, आपने wave equation पढ़ा है ना, wave equation यहां लिखिए wave equation for position of electron, position of electron, electron d position के लिए wave equation आता है और यह पुरा wave equation quantum number पे dependent है, किस पे भया, quantum number पे dependent है, तो बात करते है, quantum number के बारे में, किस के बारे में भया, quantum number के बारे में, quantum number quantum number के बारे में आपको थोड़ा बहुत 1112 में आपने बढ़ा होगा थोड़ा बहुत आता है तो quantum number कितने प्रकार के हैं यह सिर्फ wave equation के ही में बात कर रहा हूँ wave equations जो स्रोंडिंजेर वही आने दिया है वही equation में n यानि की principal quantum number दूसरा आता है l यानि की angular quantum number और तीसरा आता है m यानि magnetic quantum number यह तीन quantum number है यह तीन quantum number आपको electron की position बताते है electron का घर बताते है कि electron एक्चुल में है कहाँ यह तीनों को समझने के लिए समझने के लिए आपको एक model समझाता हूँ आई यह देखते है इधर यह तीनों को समझने के लिए में आपको यहां एक मोडल समझाता हूँ ध्यान से देखना सिंपल ही मोडल है हमने जैसा अगे पड़ा है वे ysah यह रहा हमारा nucleus यह क्या है nucleus अब मैं क्या कहता हूँ यह हमारा first cell है यह second cell है यह third cell है और यह fourth cell है ध्यान से देखना यह cell इसे क्या कहते है इसे कहते है तो चेल यह तो और bit वह कहते हैं सेल यह तो हम इसे और bit वह के सकते तो पहला दूसरा त प्रें कितने हैक uncribe अब पहला की इसन के इसका नाम है इसका नाम है क्यें इसका नाम है इसका नाम है in我們 और इसका नाम है N K, L, M और N ये 4 cell हमें दिखाई दे रहे है 4 cell ये क्या है वाया 1, 2, 3 और 4 ये किसकी value है तो कि ये वह principal quantum number की value है किसकी value है principal quantum number की पूरे quantum number को हम detail में पढ़ेंगे लेकिन आपको यहां समझाने के लिए लिख रहा हो यह आपने देख लिया कि total कितने है भया, total हमारे पास 4 cell है, अब इसे हम orbit भी कहते है, इसे हम क्या कहते है, orbit भी कहते है, आईए, मैं इसको थोड़ा छोटा करके आपको समझाने की तरह करता हूँ, यहाँ देखना, यहाँ जो second number की orbit है ना, यह second number की orbit आपको दिखाई दे रही है, second number की orbit, वहाँ पर electron होंगे, वहाँ पर यह सभी में electron है, यहाँ पर electron, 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 electron सभी में है, second number की orbit है ना, उसको मैं zoom करता हूँ, second number की orbit को मैंने कर दिया, zoom, यह ऐसी orbit आई, चलो, second number की orbit को मैंने zoom कर दिया, तो कुछ एसा मिला, यहाँ पर यह मैंने zoom किया हुआ, यह orbit आपको तो यहँ छोटी दिख रहे है न यह इतना हिसा चोटा दिख रहा है लेकिन चोटा यह बहूती बड़ा हिसा है मैंने इसको जूम कर दिया देखो यहां पे यह और्बिट कdd यहां रहा यहां जो S यह सबसेल सबसेल तो दूसरा यहां पर मैंने ले लिया है कि पी और्वितल को भी आप जानते हैं यह रहा यह मिल गया मुझे सबसेल यह मिल गया मुझे क्या मिला सबसेल यहाँ पे S है और P भी है S सबसेल भी है और P सबसेल भी है तो N प्रिंसिपल कॉंटम नमबर N से मुझे पता चला कि वो कौन सी ओर्बिट है कौन सी ओर्बिट है चलो 1st, 2nd, 3rd और 4th और यहाँ सबसेल क्या इंफर्मेशन देता है सबसेल इंफर्मेशन हमें देता है L के बारे में एंगिलर कॉंटम नमबर के बारे में यहाँ मैं लिख सकता हूँ L एंगिलर कॉंटम नमबर के बारे में सबसेल से इंफर्मेशन मिलती है सबसेल से हमें angular quantum number के बारे में information मिलती है आगे बढ़ते हैं यहां जो आपको पी दिखाई दे रहा है यह पी पी और बिट दिखाई दे रही है यह ना सबसेल इसको मैं और जूम कर देता हूँ ध्यान देना इसको मैंने और जूम कर दिया तो यहां कुछ AC चीज़ें आपको दिखाई देगी यह है पी वाई और बिटल यह है पी एक्स और बिटल कौन सी वाली है भया पी एक्स और बिटल और यहां और मैंने इसे जूम कर दिया तो मुझे यहां एसी पी जेड और बिटल भी दिखाई देगी कौन सी वाली पी एक्स पी और पी जेड यहां तीन और और्बिटल आपको दिखाई दे रही है मैंने इसको जूम कर दिया तो यह जूम करने के बाद मुझे क्या मिल गई आप पर्टिकिलर और्बिटल मिल गई क्या मिल गया और बीटल मिल गई समझना बेजिक है फिर से पहले से पहले से मुझए 3 के 3 कॉंटम नंबर के बारे में information चाहिए तो 3 के 3 कॉंटम नंबर के बारे मेंinformation कहा से मिलेगी पहला पहला जो है वह Life के बारे में बताएगा यानि कि principal quantum number आप जानते हो तो आप जान सकते है कि कौन सी orbit है आगे बढ़ो second number के orbit को मैंने जूम कर दिया second number के orbit को जूम करोगे तो आपको वहाँ सबसेल दिखाए देंगे spdf काफी सारे हो सकते है spdf बहुत सारे है वहां आपको सबसेल दिखाए दिए सबसेल में भी मैंने पी वाले सबसेल को और जूम कर दिया पी वाले सबसेल को जूम करोगे ना तो वहाँ पी x, py और p z orbitals मिलेगी क्या मिलेगी तीन और्बिटल और्बिटल कहते किसे है और्बिटल किसे कहते है तो कि भया देखो इधर इधर देखो ना यहाँ जो इलेक्ट्रोन आपका चकर लगा रहा है ना जो इलेक्ट्रोन यहाँ आपका न्यूक्लियस के आज पास चकर लगा रहा है उसे हम क्या कहते है और्बीट क आप जानते हैं ना कि यह इलेक्ट्रोन ऐसे चक्र लगाएगा तो क्या सभी जगह इलेक्ट्रोन होने की संभावना है नहीं है एसा हम नहीं कह सकते कि यह पूरी और बीट में सभी जगह इलेक्ट्रोन है ऐसा नहीं कह सकते तो उसका कोई एक घर तो होगा ना इलेक्ट्रोन क का घर फालन करना है एलेक्ट्रोन का घर फालन करना है तो ये तो भई ठीक वेशी ही बात हो गई कैसी इधर देखो ये यह पहले तो यहां bet कुछ लिख्वा दू एंट क्या कहता है एन हमें सेल के बारे में इंफर्मेशन देता है कि कौन सा सेल है प्रिंसिपल कॉंटम नंबर एन क्या कहता है सेल के बारे में इंफर्मेशन देता है तो कि वह सब सेल के बारे में इंफर्मेशन देता है वो किसके बारे में इंफर्मेशन देता है सब सेल के बारे में इंफर जीए आप स्विजर लेन गुमने चले गए कहाँ आप स्विजर लेन गुमने चले गए वहाँ पे आपको कोई एक इंडियन मिल गया है मैं किसकी बात पहले यह तो समझो question क्या है हमारा हमें electron का घर find करना है यहाँ इसमें कहा electron है न वो घर find करना है तो वो कैसे find करते है समझो आप गए है स्विजर लेन गुमने ठंडी वादियों में गुमने चले गए वहाँ पे आपको कोई हमारे इंडियन मिल गया तो इंडियन ने आपको पूछा कि भी आप कहां से हो तो आप पहले क्या बताओगे आपका state बताओगे ना आप पहले बताओ होगे आपका state यानि की जो principal quantum number आपने बता दिया कि मैं गुजरात में रहने वाला हुआ तो आपने उसे बता दिया कि गुजरात में रहने वाले हो फिर फिर वह आपको पूछेगा कि गुजरात में आप कहां रहते हो तो आप क्या बताओगे गुजरात में आप कहां रहते फिर वह अगला क्वेस्टिन करेगा वह स्विजलेन वाला आपको अगला क्वेस्टिन करेगा कि यह वाले सीटी में आप कहां रहने वाले हो यह वाले सीटी में आप कहां पर रहते हो तो अब आप क्या बताएंगे तब आप जो भी एरिया में रहते हो वह एरिया बताएंगे कि मैं ये वाले एरिया में ये city में रहता हूँ तो ठीक ऐसा ही ये जो orbital है न और बीटल ये electron का और देखो तो क्या ये पूरा एरिया आपका होगा आप जो उसे एरिया बता रहे हो ये पूरा एरिया तो आपका नहीं होगा ना एरिया में कहीं पर आपका गर होगा ये ये वाले XYZ कोई भी एरिया में आपका घर होगा तो ठीक ऐसा ही बताती है देखो ये क्या है ये पूरा का पूरा आपका state है इलेक्ट्रॉन का state है गुज्राथ state में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन ले रह रहे है ये गुज्राथ state में आपने पहले principle quantum number N यानि कि आपने state तो फाइंड कर लिया कि चलो यहाँ पर electron पोच सकता है फिर आपको उसका city भी फाइंड करना होगा तो city कहां से फाइंड करोगे तो कि भई आपने यह जो sub cell है ना यह sub cell को zoom कर दिया आपने sub cell को zoom किया और आप आगए उसके city में तो city में त आपका नहीं चला तो क्या हुआ तो आपने फिर से पी को zoom कर दिया पी को आपने फिर से जूम कर दिया तो वहां आपको पी एक्स पी वाइक और पीजेड तीन और बीटल मिल गई और और बीटल को ही हम क्या कहते है और बीटल यानि की electron होने की maximum probability और बीट में और बीट में जहां electron की probability maximum है उसे हम क्या कहते है और बीटल कहते है क्या कहते है और बीटल कहते है तो यह बात हो गई किसके बारे में और बीट और बीटल के बारे में तो यही बात है ना यही बात है इधर यही बात है पहले आपने state बताया फिर city और फिर area बताया और एक बात बता दू यदि आप particular find नहीं कर सकते कि electron का घर यही है क्योंकि electron movable है electron rotate करता है वो अपनी cell में angular path में rotation कर रहा है तो Heisenberg आपने नाम सुना होगा Heisenberg का Heisenberg हमें बता के गए है कि आप कोई भी particle का एक साथ या उसकी position और उसका momentum दोनों एक साथ find नहीं कर सकते क्या Heisenberg ने बताया कि कोई भी particle का एक साथ position और momentum find करना असक्य है तो या तो आप उसकी position find कर सकते है या तो इसका momentum find कर सकते है तो electron जो orbital है वो हमें electron होने की संभावना दरसाता है उसका गर नहीं दरसा सकता उसका area हमें बता सकता है कि ये area में electron होने की संभावना maximum है और उसी area को हम क्या कहते है orbital कहते है उसी area को हम orbital कहते है तो ये बात हो और एक जन्राल नोलेज के लिए बता दो आप मान लिजिए यह इलेक्ट्रोन है यह इलेक्ट्रोन है हमारा इधर इधर ही देखो ना यह रहा हमारे पास मोडल तो है ही यह जो इलेक्ट्रोन है ना आप जानते हैं ना यह इलेक्ट्रोन एसे पाथ में रोटेशन कर रहा है चक से चकर लगा रहा है तो वो नुकलियस के अराउंड तो चकर लगा ही रहा है लेकिन उसकी इलेक्ट्रोन की खुद की एक्सिस पे भी वो रोटेशन कर रहा है कैसे यह इलेक्ट्रोन है ना चलो यह ऐसे तो घूम ही रहा है यह इलेक्ट्रोन एसे तो घूम ही रहा है लेकिन सा साथ वो उसकी अक्सिस पे भी रोटेशन कर रहा है इसका मतलब क्या सिंपल बात आप बच्पन से जानते हैं कि यह जो हमारी अर्थ है वो सुर्य के आसपास तो चकर सुर्य की ओर्बीट में सन की ओर्बीट में तो चकर लगा ही रही है लेकिन हमारी अर्थ अपनी खुद की भी रोटेशन कर रही है यानि कि इलेक्ट्रोन दो तरह के रोटेशन कर सकता है जो रोटेशन होगा वो दो तरह का या तो क्लोक्वाइज होगा या तो एंटी क्लोक्वाइज होगा अपनी अक्सिस पे दो तरह के रोटेशन कर सकता है यह रही उसकी अक्सिस यह रहा इलेक होते हैं spin quantum number यहां से Desznaid होता है यह च्पर spin quantum number लेकिन यह spin quantum number लेकिन अ desde नियुकर नहीं दिया है यह उसकी देन नहीं है उसने नहीं दिया हुआ है तो data कलटेशिप्र्ट क्लोक हुए हुआ göz आपने वन भाइटू किया फ्लस ओन बाइटू और मान लिजिये यह editing क्लोखquinho रहा है कि अपनी अक्सिस पर enti clockwise गुम रहा है तो आपने उसे कह दिया कि उस्की इसकी स्पीन क्या होगी minus 1 by 2 आप एसा बोल सकते हैं अरे है बोल दिया ना आपने नहीं भी आप गलत हो आप गलत हो आप particular एसा नहीं कह सकते हैं यह clockwise गुम रहा है इसलिए plus 1 by 2 है और यह anti-clockwise गुम रहा है इसलिए minus 1 by 2 है एसा कहना बिल्कुल गलत है भया क्यूंकि मान लिजिए आप एसी दो probability है दो probability मान लिजिए यह electron clockwise गुम रहा है clockwise है ना मैंने यह electron को कह दिया कि इसकी spin की value minus 1 by 2 है क्या कह दिया इसकी spin की value minus 1 by 2 है तो मान लिजिए यही electron यदि anti-clockwise गुमने लगेगा ना तो मुझे इससे plus 1 by 2 कहना होगा आप कोई भी कह सकते है कोई भी कह सकते है standard पहला आपने clockwise को minus 1 by 2 कहा है तो उसी electron की anti-clockwise यदि गुमेगा तो उसे plus 1 by 2 कहना होगा यदि आपने clockwise को plus 1 by 2 कहा है तो इससे आप minus 1 by 2 कह सकते है इससे आप minus 1 by 2 कह सकते है लेकिन particular ऐसा fix नहीं है कि clockwise को ही plus 1 by 2 कहना होगा और anti-clockwise को ही minus 1 by 2 ऐसा fix नहीं है आप कुछ भी कह सकत चलो अब बढ़ते हैं हम आगे यह सिंपल भया देजिक और के सारे मोडल के बारे में बात हो गई अब बात कर एक कोन्टम नूंबर के बारे में तो लगा दीजाँ तैक्डर पहला पास्ट कोन्टम नंबरふ के बारे में हम बात कर लेंगे उससे पहले पहला बात करते है प्रिंसिपल कॉंटम नंबर के बारे में प्रिंसिपल कॉंटम नंबर कॉंटम नंबर एन जिसे एन से रिप्रेजंट करते है स्मॉल एन से रिप्रेजंट करते है प्रिंसिपल कॉंटम नंबर को तो ये principal quantum number हमें क्या बताता है principal quantum number हमें बताता है अब आगे देखाना हमने principal quantum number हमें sale के बारे में बताता है किसके बारे में ये पहला, दूसरा, तीसरा ये तीन sale है न ये क्या 3L की size same है भया नहीं जी ना 3L की size अलग-अलग है जी पहले से L की size कम उससे बड़ी उससे बड़ी यानि कि principal quantum number N से हमें पता चलता है size और energy के बारे में किसके बारे में भया size और energy के बारे में हमें principal quantum number से पता चलता है तो ये size और energy से हमें पता चल जाएगा कि वो quantum number की value क्या थी तो quantum number की possible value हम लिख सकते है quantum number n है ना भया n की possible value क्या है तो कि भया n positive integer value है positive integer value है n की value कभी भी 0 नहीं हो सकती negative नहीं हो सकती और fraction या तो half integer भी नहीं हो सकती half integer नहीं है principal quantum number के n की value always positive integer value ही आयेगी उसकी value 0 नेगेटिव और half integer नहीं है तो कौन सी खौन सी probable है बया तो कि हमने n की value क्या हो सकती है 1 हो सकती है n की value 2 हो सकती है n की value 3 हो सकती है और N की value N की value क्या हो सकती है 4 भी हो सकती है यह बात है हमने कर ली थी न यहाँ देखो N की value 1 होगी तो उसके लिए cell का नाम हमने दिया था क्या था K 2 है तो L M N, N for neural sir K, L, M, N यह 4 आ गई अब देखो तो मैं top to bottom जाता हूँ यहाँ उपर से नीचे में आ रहे हूँ तो principal quantum number N increase होता है की नहीं होता भया principal quantum number N increase होता है तो साथी साथ यदि principal quantum number N increase होगा ना तो उसकी size भी क्या हो जाएगी increase हो जाएगी principal quantum number N increase होता है तो साथी साथ उसकी size भी increase होती है देखा ना हमने आगे देख लिया इधर देखो न ये model में ये first जिसकी n की value 1 है उससे बड़ी ये L की size उससे बड़ी ये M की size उससे बड़ी ये N की size यानि कि जैसे principle quantum number increase होता जाता है वेसे वेसे size increase होती जाती है वेसे size increase होती जाती है तो अब मुझे find करना है energy के बारे में क्या find करना है energy के और यहां आप ऐसे भी लिख सकते है ना यहां ऐसा भी लिख सकते है कि principal quantum number n increase होता है तो साथी साथ उसकी energy भी क्या होती है भया उसकी energy भी increase होती जाती है उसकी energy भी increase होती जाती है चलो अब मुझे find करना है क्या energy of nth cell energy of nth cell nth cell की energy क्या हो सकते है मुझे मालूम नहीं कौन सा है nth cell की energy के लिए आपके पास एक formula है कौन सा वया वया energy of nth cell के लिए minus 30.6 into z square upon n square यह formula है यहां z की value क्या है z यानि की atomic number है z यानि की atomic number है और n तो आप जानते ही है n यानि की cell है n क्या है भीया n यानि की cell है तो यह बाथ हो गई principal quantum number n के बारे में principal quantum number n के बारे में आपने जान लिया बढ़ते हैं आगे दूसरा quantum number भया ये लिख लेना भया आप महरबाने करके सब लिख लेना ये principal quantum number के बारे में सब कुछ लिख लेना ये आप सब लोगों ने लिखा होगा चलो अब मुझे बात करनी है किसके वारे में भया अब मुझे बात करनी है एक चांते हैं न आप दूसरा कौन सा आता है quantum number दूसरा quantum number आता है second quantum number कौन सा आता है angular quantum number एंग्यूलर quantum number या तो हम इसे किस से दूसरा नाम क्या है इसका azimutual quantum number इसका दूसरा नाम है azimutual quantum number azimutual quantum number भी इसे कहते है तो अब बात आती है एल एल हमें क्या information देता है तो कि भया एल हमें sub cell के बारे में वो हमने स्वोंडिंजर के model में देख लिया कि एल से हमें पता चलता है sub cell के बारे में तो यहां हम लिख सकते है इट इस इंफरमेशन अबाऊट सबसेल सबसेल के बारे में हमें information देता है सबसेल में जाके हमने वहां देखा था क्या देखा था तो कि सबसेल कितने प्रकार के थे एक तो सबसेल से हमें पता चला क्या तो कि सबसेल का से कौन से कौन से प्रोबेबल सेफ है तो आएए देखते हैं सेफ के बारे में क्या हो सकती है स्मॉल एल की वेल्यू क्या हो सकती है तो कि भाया एल की वेल्यू जीरो हो सकती है एंड पोजिटिव इंटीजर हो सकती है एल की वेल्यू जीरो एंड पोजिटिव इंटीजर वेल्यू हो सकती है एल की वेल्यू कभी भी एल की वेल्यू नेगेटिव और एल की वेल्यू डज नोट नेगेटिव एंद हाफ इंटिजर इन एल की वेल्यू हाफ इंटिजर नहीं होगी और नेगेटिव भी नहीं होगी तो क्या होगी भया एल की वेल्यू होगी क्या मैं यहां आपको कहता हूं एल की वेल्यू जीरो तो पोसिबल है ना चलो एल की वेल्य जीरो जीरो आगई तो उसके लिए जो समसेल है उसका नाम क्या रहेगा तो कि भी यह इस उसे हम एस कहते हैं फिर आता है पी फिर आता है डी फिर आता है एफ यह आपको बैजिक knowledge तो होगा ही लेकिन यह revise करवा रहा हूँ SPD और F इसका सेफ जानते हैं न वैया इसका सेफ केसा होता है इसका सेफ होता है spherical shape spherical shape होता है spherical shape ऐसा यानि कि spherical अरे इसे spherical कहते है कहते है जो गोला होता है न जो गोला उसे हम spherical shape कहते है in का से Всем कहता होता है नो कि दंबल से होता है डंबेल से इसे कहते हैं डंबेल से पी का से फोता है डंबेलृबख के समस्क्राइब फ्रून मेला दंबेट हो थेıld कंष्ड ऐसा सेершा हो यह हो गई डंबल उसका धू를 Jaw फिर बात आती है f की तो f का shape complex होता है हम यहाँ draw नहीं कर सकते उसे f का shape complex यह इसे कहते है one fold अक्सिस क्या कहते है one fold इतना जरूर बता सकते है कि यह eight fold होगी यह कितने फोल्ड होंगे eight fold जैसे यह one fold है यह से यह f का shape eight fold में divided होगा तो यह सारे shape के बारे में बात हो गई s orbital है वो spherical होती है p double dumbbell होती है d double dumbbell होती है f complex shape होता है तो यह वया angular quantum number की बात हो गई अब मुझे बताना क्या angular quantum number dependent है या independent value है angular quantum number कोई पे dependent है या independent भया dependent है कैसे आई यह देखते है इधर यहाँ पर पहला statement लिखो आप पहला statement लिखो L is dependent value L is depends on depends on n principal quantum number पे हमारे L की value dependent है जैसे जैसे principal quantum number change होगा वैसे n की value भी L की value भी क्या होती है change होती है मान लेजिए principal quantum number की value क्या हो सकती है 1 2 3 positive integer value ना उसमें 0 नहीं आता 1 2 3 4 AC principal quantum number की value possible है principal quantum number की value एसी possible है तब L की value क्या हो सकती है तब L की value हो सकती है 0 से लेके 0 to n-1 यह आपको याद रखना ही रखना है यह आपको याद रखना है क्या है L की value 0 से लेके n-1 तक आती है 0 से लेके n-1 तक तो L की यहाँ देखो 0 से start करना है n की value 1 है न n की value 1 तो 0 से start करोगे तो क्या आएगा यहाँ पे 0 और कहां तक जाना है n-1 तक यहाँ से n-1 तक जाओगे तो भी 0 आएगा दूसरी बात यहाँ पे आजाओ यदि n की value 2 हुई तो l की value क्या हो सकते है भया 0 से start करना है चलो 0 तो आएगा ही n-1 यानि की n की value 2 है न 2-1 क्या आएगा 1 तो यहाँ 1 भी positive है यहाँ 1 भी possible है क्या यहाँ 2 लिख सकते है आप बताना मुझे आप बताना मुझे क्या यहाँ 2 लिख सकते है नहीं लिख सकते क्योद्कि यहाँ condition उन्होंने दे दी है ना उन्होंने condition दे ही कि N-1 तक ही लिखना है N नहीं आएगा N नहीं लिख सकते हैं तो चलो भीजा यहां से 2 निकाल दीए मैंने फिर आया 3 तो 3 की L की value 0 1 और 2 भी लिख सकते हैं 0 1 और 2 4 में 0 1 2 3 लेकिन 4 नहीं आएगा लेकिन फोर नहीं आएगा तो L की value इतनी possible है जब N की value पे dependent है L की सारी value किस पे dependent है भया L की value अब देखो L की value यदि कितनी आई यहां पे आपको दिखाई दे रहा है ना L की value S 0 आई यानि कि यह S orbital हो गई कौन सी वहां लिखाना हमने यदि L की value 0 है तो S यहां पे यह भी S यह भी P orbital यह S यह P orbital यह D orbital यहां पे S P D F तो यहां से मुझे पता चला यहां से कि यदि मेरा principal quantum number 1 होगा यदि N की value मेरी 1 होगी तो उसमें सिर्फ 1S orbital ही possible है क्या सिर्फ 1S orbital यदि मेरा principal quantum number 2 होगा principal quantum number की value 2 आई तो उसमें कौन सी orbital यह तो यह 2S और 2P possible है यदि principal quantum number 3 आया तो 3S भी है 3P भी है और 3D भी possible है principal quantum number 4 आया तो 4S भी है ना 4S है 4P है 4D है 4F भी possible है वह तो इतनी orbital possible है यहां से वह पता आपके कहां से लगाए तो कभी यह principal quantum number की value से एक कम होगा इतनी probability है L की value की इतनी probability है कि इसकी वह यह L की, Will, U की, चलो, तो ये काम कीजिए अभी, आप ये इतना लिख लीजिए, अब या लिखना जरूरी है, ये लिखना जरूरी है, बले है न, आपने बढ़ा है, लेकिन लिखना जरूरी है, काम आएगा आगे, बेजिक से ही आपको सब कुछ लिखना है, जितना मैं यहाँ ब चलो, तो अब हम बढ़ते हैं आगे, अब हम बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर एक टाइटल लगा दीजिए, और्बिटल एंग्यूलर, और्बिटल एंग्यूलर मॉमेंटन ओफ, मॉमेंटन ओफ इलेक्ट्रों, यदि आपको, इलेक्ट्रों की, और्बिटल की एंग्यूलर मॉमेंट फाइंड करनी है, तो उसके लिए सिंपल फॉर्मूला है भया, सिंपल, H अपॉन 2 पाई, अंडर रूट, L अपॉन L प्लस 1, यह L क्या है, L है क्या, L यानि की, एंग्यूलर कॉन्टम नंबर, एंग्यूलर कॉन्ट के मैंने कह दिया आपको, चलो, 4S के बारे में, आपको किस के बारे में लिखना है, 4S के बारे में, 4S के बारे में, मुझे और्बिटल एंग्यूलर मॉमेंटम ओफ इलेक्ट्रों चाहिए, तो क्या करना होगा, सिदिसी बात, भया, सिदिसी बात, सिर्फ, यहाँ N की वेल् ल की वेल्यू क्या है, 0, ल की वेल्यू क्या है, 0, रख दीजिए यह उपर वाले फॉर्मूले में, H upon 2pi, यह तो constant as it is रहने दो, L की वेल्यू 0 into 0 plus 1, सब कुछ हो जाएगा, 0, सब कुछ क्या हो गया, 0, तो यह किस की बात थी, और्बिटल एंग्यूलर मॉमेंटम बारे में ज्यान होना जरूरी है, अब हम बात करते हैं, M के बारे में, तीसरा quantum number लगा दीजिए, ठाइटां, थाड़े नमबर, तीसरा quantum number, magnetic quantum number, quantum number 3, magnetic quantum number, magnetic quantum number, जिसे हम M से represent करते हैं, किस से भया, M से represent करते हैं, तो यह हमें किस की information देता है, यह हमें information किस की देता है, तो यह हमें information देता है, किस के बारे में, भया, orbital के बारे में, यह भी हम जानते हैं, वहां model में हमने देखा था, पहले cell में से, सब cell में आये, उससे भी जूम कर दिया तो फिर हमें क्या मिल गई और्बिटल मिल गई फिर हमें मिली और्बिटल तो magnetic quantum number हमें orbital के बारे में information देता है orbital से हमें क्या पता चलता है orbital को देखने से क्या पता चलता है और्बिटल को देखने से हमें पता चलता है magnetic orientation of electron उसका orientation x, y, z यानि की direction पता चलती है insert बात करें तो direction पता चलती है कि वो कौन सी direction में है हमारे orientation की direction कौन सी है magnetic orientation की direction कौन सी है सिंपल बात है बात हमें जो जरूरी है हमारे लिए वो क्या है वो हमारे लिए जो जरूरी है वो उसके m की value है m की value है तो m की value किस पैंदधं है m is depends on यहाँ पर लिखो m is depends on angular quantum number पे डिपेंडेंडेंट है m की value l पे डिकेंडेंडेंट है तो केसे dependent है तो के भाई या एसे केसे अरे एसे लिखने तो दो रुको थोड़ा सबर करो माने लिजिए L की value मैंने यहाँ पर लिखी 0 1 2 L की value लिखी 0 1 2 3 चलो 3 तक चले जाते है L की value इतनी है तो M की value कितनी आएगी M की value होगी minus L से लेके plus L तक minus L से लेके plus L तक value आएगी किस की विखा M की value आएगी minus L से लेके plus L तक कैसे इधर देखो न यहाँ 0 का minus करो तो भी 0 आएगा plus रे ऐसा नहीं कर सकते 0 तो neutral है यहाँ 0 लिख सकते है न फिर बात आती है plus की 1 आ गया 1 तो क्या करना है L की value minus 1 यहाँ 1 है न तो minus L यानि की minus 1 होगा plus 1 होगा देखो यहाँ minus L से लेके plus L तक जाना है तो बीच में क्या आता है 0 इसकी value क्या होगी minus 2 minus 1 0 plus 1 plus 2 हो जाएगी इसकी value तो कभी यह minus 3 minus 2 minus 1 0 plus 1 plus 2 plus 3 इतनी आ सकती है भया यह क्या मिली क्या हमें अंपायन क्या कर रहे है अरे देखो भया जनून के साथ पढ़ना पढ़ेगा क्या जनून के साथ पढ़ना पढ़ेगा आप में पढ़ने बेथो न जब तब आपके पास बहुत सारी आपके एनर्जी होनी चाहिए सुबह फूली एनर्जेटिक होके ही पढ़ना है आपको जितनी आप एनर्जी ज्यादा दोगे ना यह पढ़ने उतना आप अब इसी समझ पाओगे इसी जीली एस समझ पाओगे उतना आपको रिविजन करने की भी ज़वरूत नहीं आसानी से आप समझ सकोगे तो हम यहां find कर रहे है तोटल नंबर ओर्बीटल क्या find कर रहे है और्बीटल यहां पे मुझे वह फाइव और गोर्भीट मिल गई कितनी है वह आप जानते है आप जानते है पैसे हम 96 डी yz´ m 2-z x2- square ए डी जेट स्क्वेर ये d orbital के बारे में भी आप जानते हैं यहां यह पीर d और घए फ यह सबसेल है यह हूं और लुटल तो एक्जूल्ण में फाइंड क्या कर रहे है तो के भई का रह यह हम Sub-cell हमें दिये हुए है ना, Sub-cell उसमें कितनी orbital आती है, एक Sub-cell में कितनी orbitals आती है, वो find कर रहा है, तो हमने यहाँ से ईसे निकाल लिया, इसमें total 물-cell कितने आयी, total orbital कितने आयी, तो कभी है 7, इसमें D में 5 आगई, P में 3, S में 1 orbital आगई, तो all over, मैं यहां आपको conclusion लिखवा दूँ यहां से मुझे conclusion मिला एक conclusion आया क्या तो यहां conclusion करके मैं लिख सकता हूँ conclusion तो यहां लिखवा दूँ यहां number of orbital in any subcell कोई भी subcell होगा ना उसमें कितनी orbital है ना उसके लिए एक formula है कौन सा 2L plus 1 2L plus 1 जितनी orbital सब में होगी आईये चेक करते है आईये ना चेक करते है इदर यहां पर मैं लिख देता हूँ 2L plus 1 हमें यही चाहिए ना orbital ही चाहिए हमें तो मैं यहां लिख देता हूँ 2L plus 1 कितनी orbital होगी भी या एक subcell में इसे क्या कहते है यह आपको मालुम होना चाहिए इसे हम कहते है सबसेल, यह M क्या बताता है, और्बिटल के बारे में बताता है, हमें फाइंड करना है कि 0 सबसेल, 0 जिसकी L की वेल्यू 0 है, जिसका सबसेल S है, उसमें कितनी और्बिटल है, तो सिंपल फॉर्मूला, यहाँ पे L की किमत रख दिजिए, L, L क्या है, 0 प्लास 1 यानि कि final answer आ गया 1, S में एक और्बिटल है, P के बात करें, तो P, L की वेल्यू कितनी है, यहाँ, L की वेल्यू है, कितनी यहाँ मुझे बताओ ना, 1 न, L की वेल्यू यहाँ से 1 आई, प्लास 1, दोनों को मिला दो, 3 आएगी, 3 इधर रही, 3, यही आएगी, यही आएगी, मैं D के बारे में बात कर रहा हूँ, तो 2 इंटू 2, प्लास 1, चेक कर दोना, 4 इंटू 5, 5 ही आएगी, इधर देखना, 5 ही, D orbital में 5D, जो हमारे D cell है, D subcell, उसमें 5 orbital होगी, इधर रही 5, और आप अच्छे से जानते है, यहाँ पे रखोगे ना, कितनी आएगी, 7 ही आएगी यहाँ पे F, जो हमारा cells, F subcell है, उसमें कितनी आएगी, टोटल 7 orbitals आती है, टोटल कितनी आती है भया, 7 orbital आती है, तो हमारा formula क्या आया, एक ही formula भया, यह रहा कि आपको number of orbital चाहिए, कोई भी subcell में number of orbital find करनी है, तो simple formula 2L plus 1, अब मुझे find करना है, त्यान से देखना, अब मु occupy कर सकते है, electron एक subcell में कितने electron, A subcell, P की बात करनी है, D की बात करनी है, F की बात करनी है, तो यह चारों के चारों में कितने-कितने electron हम रख सकते हैं, भया, तो कि उसके लिए एक formula लिखो इधर, कि maximum number of, maximum number of electron occupied in subcell, any subcell, subcell, कोई भी subcell होगा ना, कोई भी subcell है, उसमें आप कितने electron रख सकते हैं, उसके लिए, पहले तो एक बात बताओ ना, एक बात बताओ, यह जो हमारा, यह एक subcell है ना, यह एक orbital है, एक orbital में कितने electron रख सकते हैं, अरे common बात है, बच्चा बच्चा जानता है यह, कि तो कि दो इलेक्ट्रोन रख सकते हैं इधर इधर दो इलेक्ट्रोन रख सकते हैं तो एक और्बीटल में हम दो इलेक्ट्रोन रख सकते हैं तो एक और्बीटल में हम दो इलेक्ट्रोन रख सकते हैं तो यहां जितनी और्बीटल आएगी जितनी और्बीटल आएगी उसको मैं इलेक्ट्रोन आप रख सकते है कोई भी सबसेल होगा ना चेक करता हूँ चलो ना चेक ही कर लेते हैं पहले मैं बात करता हूँ S सबसेल के बारे में जिसकी L की value 0 है P की value 1 है D की value कितनी है 2 है और F F के बारे में मुझे बात करना है तो 3 है तो यहाँ पर मुझे electron चाहिए maximum electron maximum electron S वाली में मैं कितने electron रख सकता हूँ आप जानते हैं 2 आएंगे कितने आएंगे 2 लेकिन formula से prove करते है यहाँ 4 L की value 0 plus क्या आएगा 2 तो final answer आगया 2 2 electron आप रख सकते है S वाले cell में फिर L की value क्या है 1 तो 4 1 plus 2 total answer आएगा 6 यानि कि जो P sub cell है आपका P sub cell उसमें आप 6 electron रख सकते हैं यह तो आप जानते हैं तो क्या भीया आप तो बहुत OCR है यहाँ पे आप 10 electron रख सकते हैं यहाँ पे 14 electron रख सकते हैं तो हमारा formula एक ही याद रखना है 4 L plus 2 total number of electron कोई भी sub cell में कितने रख सकते हैं आपने यहाँ से निकाल लिया चलो यह निकाल लिया यह simple बात थी देख लेना यह simple बात थी फिर से यहीं से आपको लिखना है यह magnetic quantum number यहीं से आपको लिख लेना है चलो video post करके यह लिख लेना है अब बढ़ते हैं हम आगे अब मैं क्या कहता हूं मालूम है मुझे चाहिए यह सबसेल की तो बात हो गई कि सबसेल में कितने electron रख सकते है, subcell में कितनी orbital रख सकते है, वो बात हो गई, अब मुझे चाहिए cell में, कि जो पूरा cell है ना, पूरा cell, 1, 2, 3, 4, k, l, m, n, उसमें कितने orbital है, कितने electron रख सकते हैं, वो find करने के लिए, मैं एक find, चलो, n, n की value मैंने ले ली 3, कितनी ले ली भया, n की value, और एक बाद, ये जो हमारा m है न, वो कुस पे dependent है, magnetic quantum number, तो कह भया ये l पे dependent है, किस पे है, l पे, और ये l हमारा n पे dependent है, n पे dependent है, ये आप जानते है, m की value, l पे, l की value, n पे dependent है, मैंने ले लिया, n की value, 3 ले ली, कितनी ले ली, n की value मैंने ले ली है, 3, अब मुझे बताना, n की value 3 है, तो l की value क्या हो सकती है, तो कभी ये 0 हो सकती है, 1 हो सकती है, और 2 भी हो सकती है, लेकि 3 नहीं आ सकती, क्यों, क्योंकि n की value आप जानते हैं न, L की value क्या है, 0 से N-1 तक, 0 से N-1, 0, 1, 2, 3 आ गया, चलो 3 नहीं आएगा, फिर M की value क्या है, M की value माइनस L से लेके प्लस L तक, तो यहाँ 0 से 0 आजाएगी, यहाँ पे 1 यानिकि 0 हाएगी, यहाँ पे क्या आएगी, 1 आया, तो यहाँ पे –1, 0 और प्लस 1 आएगी, यहाँ पे –2, –1, 0, प्लस 1, प्लस 2, इतना यह basic हमने आगे देख लिया, अब मुझे दियान से देखना, कहां से कहां ले जाता हूँ, कहां से कहां, यहाँ पे number of, यह M हमें बताता क्या है बया, तो कि orbital बताता है न, M हमें orbital बताता है, यहाँ कितनी orbital आई, एक, यहाँ पे total orbital, 3 आई, यहाँ पे total orbital, 5 आई, सबको मिला दो, total orbital कितनी आ गई, कितनी आई भीया, 9 orbital मिल गई, मुझे किसमे, इसमे, मुझे मिली 9 orbital, देखना यहाँ, यह 9 को मैं ऐसे लिख दू, तो आपको दिखत है कि नहीं है, 9 को मैंने लेख दिया, 3 का square, 9 को क् square है, यानि कि N, N क्या, N की value 3 है इदर, तो N का square आ गया, N का क्या आ गया, square आ गया, N का square आया न, देखो तो N की value जितनी थी, वही आया, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, हम यहाँ से एक statement, मुझे conclusion मिल गया, यहाँ से मुझे conclusion मिल गया, लिखो भया, conclusion यहाँ से लिखो, कि number of orbital, number of orbital in, in any cell, cell के बारे में है, सब cell के बारे में नहीं, cell के बारे में, क्या आएगा, N square आएगा, उसकी value क्या होगी भया, N square हो जाएगी, N square, मान लिजिया, आपने 4 ले लिया, quantum number 4 ले लिया, principle quantum number की value 4 है, तो उसमें कितनी होगी, 16 orbital होगी, total कितनी orbital होगी भया, 16, चै कर लेना आप, घर पे बेठे बेठे, दूसरा मुझे find करना है, इसमें हम कितने electron रख सकते हैं, total electron कितने रख सकते हैं, तो कुछ करने वाल ही बात नहीं, तो यहाँ पे लिख सकते हैं, maximum number of electron, maximum number of electron occupied in each cell, occupied in any cell, initial लखो ना, एसा ही लिखो, initial, तो क्या आएगा, 2N square, आप जानते हैं, एक orbital में दो electron रख सकते हैं, तो number of orbital इतनी है, तो इसको दो से multiply कर दो, तो यहाँ आएगा, इसको हमने 2 से multiply कर दिया, तो यह बात हो गई कि इसके बारे में, भया, magnetic quantum number के बारे में, magnetic quantum number हमें क्या बताता है, तो वो direction बताता है, वो हमें orientation बताता है electron की, के वो कौन सी direction में है, तो यह simple बात थी, बात करने है, fourth number के बारे में, fourth number लगा दिजिए title, last one बचा है, last one, spin quantum number, कौन सा वाला बया, spin quantum number, spin quantum number को हम S से represent करते हैं, किस से represent करते हैं, S से, यह simple बात है, इसमें तो कुछ बड़ी बात है नहीं, एक बात मैं आपको कह दू, या वो मैंने आगे आपको समझाया ही था, कि यदि electron अपनी axis पे, खुद की axis पे भी rotation कर रहा है, या तो वो clockwise rotation करेगा, या anti-clockwise rotation करेगा, दो तरके हैं न, clockwise, या तो anti-clockwise, आपने किसी को भी कह दिया, चलो clockwise इसको आपने particular कह दिया, जो clockwise rotation कर रहा है न, उसको प्लस 1 by 2 कह दिया, तो जो electron, anti-clockwise rotation कर रहा है, जो electron, anti, वो minus 1 by 2, insert, so बात की एक बात, so बात की एक बात, spin quantum number यानि की इसकी value क्या हो सकती है, इसकी value हो क्या सकती है, इसकी value या तो plus 1 by 2, या तो minus 1 by 2 हो सकती है, minus 1 by 2 हो सकती है, इसकी value, तो यह simple बात थी वे या, देख लियो, यह simple बात थी, लिख लेना, वीडियो पोस करके लिख लेना, चलो, अब हमें बात करन किसके बारे में नोड के बारे में बात करते हैं चलो और्बिटल के बारे में तो पता चल गए ना और्बिटल किसे कहते है और्बिटल किसे कहते है इतना तो समझ गई है आप कि जहां इलेक्ट्रोन मिलने की संभावना मेक्सिमम है जहां इलेक्ट्रोन मिलने की संभावना मेक को नोड लगा दीजिए टाइटल नोड क्या लगाना है या नोड या तो हम इसे कहते है नोडल प्लेन इसे हम क्या कहते है नोडल प्लेन भी कहते है नोड या तो नोडल प्लेन भी कहते है तो यहां पर एक सेंटेंस लिख लेना समझने वाला है कि पोसिबिलेटी ओफ फाइंडिंग पार्टिकल पोसिबिलीटी पूसिबिलीटी ओफ फाइंडिग इलेक्ट्रोन के बारे में बात कर यह पोसिबिलिटी ओफ आडिंग इक्वल टू जिरो जो इलेक्ट्रोन की प्रोबेबिलिटी है मिलने की संभावना है वो जिरो के नजदीक है वहाँ इलेक्ट्रोन आपको नहीं मिलेगा तो उसे हम क्या कहते है नोड कहते है क्या कहते है वह या नोड कहते है यहां साफ साफ आप हिंदी या गुजराती में ल नोड यानि कि जहां इलेक्ट्रोन नहीं मिलता इलेक्ट्रोन मिलने की संभावना सुन्य हो जाती है उसे हम नोड कहते हैं तो नोड कितने टाइप के होते हैं नोड कितने टाइप के होते हैं तो कि भैया तीन प्रकार के नोड होते हैं यहां पे लिखिए पहले तो टाइटल नोड होते हैं उसमें पिहला नोड इसमें पहला नोड नोड उसमें पहला नोड एंगिलर नोड radial node radial node की क्या है n minus l minus 1 n क्या है यहाँ बिया principal quantum number l क्या है angular quantum number minus 1 तो constant है फिर तीसरा आता है total node क्या आता है total node आता है थड़ नमबर total node इसकी value n minus 1 है इस क्या है n minus 1 इसे question G set में कहीं बार आ चुके है कहीं बार net में भी दो marks में एसे question कितनी बार पुछे है चलो एक example ले ले लेते है एक example ले ले लेते है माल लीजिये मैंने ले लिया 4D axis 4D ले लिया orbital ले कौन सी ले लिया 4D मुझे इसमें find करने है पहले तो angular पहला कौन सा find करना है angular quantum number दूसरा है radial भी find करना है तिसरा है total भी find करना है total भी find करना है तो angular यहाँ पहले तो बताओ इसके लिए n की value क्या होगी भया जो आगे लिखा दिखातेता है ना आपको आखे आगे जो digit दिखाई देता है उसे हम principal quantum number n कहते हैं यानि कि इसके value 4 हो जाएगी D D यानि कि L की value क्या होती है जानते हैं ना L की value 0, 1, 2 होती है तो यहाँ पे 0 होतो S आता है 1 होतो P, 2 होतो D तो यहाँ D है इसका मतलब क्या आएगी L की value 2 भया L की value उल्टा कर दो 2 आएगी इतना आप समझते हैं इसको हम मैं जाने देता हूँ इसकी ज़रूरत नहीं angular quantum number यानि कि L angular quantum number तो direct मिलता है L क्या आएगा यहाँ से angular quantum number तो मुझे direct मिल जाएगा कि भया 2 आता है क्या आता है 2 radial यानि कि N minus L minus 1 करना पड़ेगा N की value क्या है 4 L की value 2 minus 1 4 minus 2, 2 minus क्या आएगा भया यहाँ यहाँ पर क्या आएगा 4 में से 2 तो 2 minus 1 यानि कि 1 total radial node मुझे मिल गए 1, total radial node मुझे कितने मिले 1, अब मुझे बात करनी है total node के बारे में third number, total node total node है क्या अरे है क्या, दोनों का दोनों का summation ही है दोनों का क्या है summation ही है, दोनों का summation है, radial total node यानि कि n minus 1 न, n n की value 4 minus 1 यानि कि 3 आएगा, क्या यह दोनों का total 3 होता है, यह 2 plus 1 कर लेना 3 ही आएगा, अरे 3 ही आता है तो, simple बात थी भया, angular node और radial node दोनों का, यदि आप summation कर दो, तो भी total node आएगा यदि आपने formula याद रखना है कि direct n minus 1 से भी आप total node निकाल सकते है तो यह बात हो गई किसके बारे में node के बारे में, या तो nodal plane भी कहते है, चलो, एक काम करो यह इसको अच्छे से लिख लो यह पूरा का पूरा आपको लिख लेना है चलो, लिख लो चलो, तो अब हम बात करते हैं आगे, यह लिख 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 लोग ने इसको अब में जाने देता हो अब हम बात करते हैं, आगे अब आपको title लगाना है Rules for Rules for Ground State Electronic Configuration Rules for Ground State Ground State Electronic Configuration Rules for Ground State Electronic Configuration Ground State Electronic Configuration में आप Electron कैसे फिल अब करना है यह सिंपल रूल है Ground State पहले तो पहला question Ground State किसे किसे है Ground State किसे कहते है Ground State Ground State Ground State किसे कहते है जिसकी Energy कम होगी सिद्धी सी बात जिसकी Energy कम होगी Orbital में जो सभी की Energy साएगी उसमें जिसकी Energy कम होगी न उसको हम कहेंगे Ground State इसमें इसमें तीन साइन्टिस्ट यह तीन लोग तीन रूल तिन रूल, तिन लोग, तिन रूल, तिन साइन्टिस्ट, यह तिन जिसको जो कहना है कहे दो, तिन रूल है इसके, पहला रूल, कौन सा है, फर्स्ट रूल, आउफबाव रूल, आउफबाव रूल, आउफबाव रूल for electronic configuration, आउफबाव रूल for electronic configuration के लिए है, दूसरा है, होंट्स रूल, होंट्स रूल, होंट्स, maximum spin multiplicity, और तिसरा रूल है, पावली's exclusion, exclusion principle, पावली, exclusion principle, ये तीन रूल के बारे में, यदि हम अच्छे से पढ़ लेना, तब हम आशानी से कोई भी electronic configuration लिख सकते हैं, तो लगा दिजिए पहला टाइटल, आउफबाव के बारे में, डिटेल में study करते हैं, पहला रूल, आउफबाव रूल, आउफबाव रूल, देखो भया, ये कोई scientist का नाम नहीं है, ये construct किया गया रूल है, ये से develop किया गया है ये रूल को, कोई scientist का नाम नहीं है, आउफबाव वाल, चलो, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कुछ एशा कहा, कि कोई भी electron, पहला जो electron होगा न, इन्टर इन्टू, लोएस्ट एनरजी, लोएस्ट एनरजी लेफल, जिसकी, जिसकी भी एनरजी कम होगी, वो configuration, फर्स्ट एनरजी, portable, इनर्जी कम होगी उसमें पहला इलेक्ट्रोन हमारा जाएगा यह रूल हमेशा फोलो होता है हर टाइम यह रूल फोलो होता है कि देखते हैं इधर सिंपल है तो कोई भी एनर्जी का लेवल है तो वह एनर्जी लेवल कैसे फाइंड करेंगे कोई भी और्बीटल है उसका एनर प्रैइबर के लिए पहला रूल को के भेया N प्लस एल यदि N सीवेली की वेल्यू इंक्रिज होती है ना एन प्लस एल एन क्या है प्रिंसिपल कट्पल मुं नम्बर dialog क्या है angular कॉंटम नंबर दोनों का summation कर दो यदि उसकी value increase होती है तो साथी साथ हमारी energy भी energy भी increase हो जाएगी simple बात है यदि n प्लस n की value increase होती है तो हमारी energy भी हमारे energy increase हो जाएगी दूसरी बार मान लिजिए if n प्लस n value कभी कभार ऐसा होगा n प्लस n value are same ये same हो जाएगी ये क्या हो जाएगी ये same हो जाएगी n प्लस n की value same हो जाएगी तब क्या होगा तब आपको देखना है जिसका principle quantum number ज्यादा होगा n की value जिसकी increase हो जाएगी उसकी energy भी increase हो जाएगी उसकी energy क्या हो जाएगी increase हो जाएगी आईए check करते है मैं क्या कहता हूँ इधर मैं आपको लिख रेता हूँ इधर क्या 1s orbital है 2s orbital है 3s है 3p है इधर 2p है 3s है 3p 4s 3d इसा लिखो ना चलो यहां 3d ही लिखो पाद में 4s लिखते है इतनी orbital हमें दी हुई है सभी अलग-अलग मुझे सब की energy निकालनी है तो क्या करना होगा n प्लस l को n और l का summation करना होगा इसके लिए n की value क्या है मुझे बताता जाना इधर इसके लिए n की value 1 प्लस s की value 0 s यानि की l की value 0 हो गई n की value यहां पे 2 है s term यानि की 0 हो जाएगी 2 p की value p यानि की l की value क्या हो जाएगी 1 जानते हैं न s, p, d और f तो यहां 0, 1, 2, 3 यह किसकी value है या l की value है चलो, 3, principal quantum number की n की value 3 हो गई यह s है इसका मतलब यहां आया गया l की value 0 n की value 3 p यानि की l की value हो जाएगी 1 n की value 3 d यानि की उसकी value हो जाएगी 2 s की value 4 0 सभी का summation कर डिजिये यहा n प्लस n की value 1 हो गई यहां पे 2, यहां पे 3, यहां पे 3 यहां पे 4, यहां पे 5, यहां पे 4 तो अब मुझे बताओ भया मुझे आप energy order में लिख के दो चलो, video post करके पहला काम करना है आपको इसका energy order लिख के दो increasing order में मुझे इसका energy सबसे highest energy किसकी होगी सबसे lowest energy किसकी होगी video post करके इतना काम किजिये चलो बया आप जानते हैं न वहाँ पहले क्या किया N plus L की value सबसे ज्यादा जिसकी increase होगी वो इसकी energy increase हो जाएगी जिसकी N plus N की L की value decrease होती है वो ground state कहलाएगा तो यहां एक सबसे कम value तो यह ground state होगी फिर किसकी आएगी बया 2 value तो 2 to 1 ही कि है 2S की फिर 3 देखो यह 3 दो बार आ गए यह भी 3 है यह भी 3 है अब क्या हो गया N plus L की value दोनों की सेम है द्यान से देखना N plus L की value दोनों की सेम आई न लेकिन दोनों में N की value सेम नहीं होगी चेक कर लो इदर अरे इसमें N की value 2 है इसमें N की value क्यों क्या है 3 तो जिसकी n की value increase हो जाती है उसका energy level भी increase हो जाता है तो पहले को रखा पहले आएगा वैया तू भी बाद में को रखाँ 3 s कोना अब देखो यहां पर भी 4 है यहां पर भी 4 है लेकिन यहां एंड की विल्यू ज्यादा है तो इसकी एनर्जी क्या होगी ज्यादा होगी तो यहां पे पहले कोन आएगा 3P आएगा फिर कोन आएगा 4S यहां तो 5 है तो 3D इसके बाद आएगा तो आउफ बाव ने क्या बताया यह पहले तो सभी और्बिटल का इन्होंने आपको इलेक्ट्रोनिक कन्फिग्रेशन का ओडर दिया कि सबसे ग्राउन स्टेट वाली कौन सी है तो वया इसमें 1S है सबसे हाइस्ट एनर्जी किसकी है तो कि 3D की है अब मुझे यह सभी में इलेक्ट्रोन एड करवाने है सभी में इलेक्ट्रोन एड करवाने है तो पहला इलेक्ट्रोन किसमें 8 होगा 1S ज्र ये 1f फ्पील हो जाएगी बाद में iletron किदर आएगा ये उनेश कंप्लीट हो जाएगी ना बाद में iletron ये 2S में चला आएगा तू इस बर जाएगी फिर आएगा 2W में फिर किस में आएगा 3S में फिर 3P में फिर 4s में फिर आएगा 4D में एसे-एसे इलेक्ट्रोन फिलफ होते जाते हैं एसे एसे इलेक्ट्रोन फिलफ होते जाते हैं तो यह बात किसने की आउफबाउन नहीं से बताया कि जिसकी एनर्जी जो भी और्बिटल की एनर्जी electronic configuration कम होगी इसकी energy level कम होगा या तो ground state होगा उसमें पहले electron जाएगा फिर उससे ज्यादा energy वालों में electron जाते जाएगे ये आउफबाव का rule था बात करते है second rule के बारे में second rule लिखे बया दूसरा rule क्या था दूसरा rule किस ने दिया बया तो के हुन्स बया न दिया है हुन्स maximum हुन्स maximum spin multiplicity rule maximum spin multiplicity तो आपके लिए एक word नहीं आया क्या spin multiplicity ये spin multiplicity कहते किसे है spin multiplicity spin multiplicity कैसे कहते है आप लोग ने BSE MSE में spin multiplicity कही न कहीं तो पड़ा होगा ये 2S plus 1 होता है क्या होता है 2S plus 1 होता है spin multiplicity यानि कि 2S plus 1 होता है बया तो ground state के लिए particular ground state के लिए 4 यहाँ पे लिखो 4 ground state के लिए हम यहाँ लिख सकते है N plus 1 क्या लिख सकते है N और यहाँ पे N की value क्या है यहाँ पे बेर यहाँ पे लिखना गड़बर मत कर देना N यानि की number of unpair electron है N यानि की number of unpair electron है क्या है N यानि की number of unpair electron है तो जिसकी spin maximum spin multiplicity आयेगी ना जिसकी spin multiplicity maximum आयेगी ना वही आपका सही arrangement होगा electron का arrangement सही होगा तो देखते है इन्हों ने भाई ने एक rule दिया यह भाई ने हमें एक rule दिया था कौन सा वाला rule तो के भाईया इन्हों ने कुछ एसा बताया कि pairing of electron इसका rule लिख लेना पहले तो pairing of electron it is does not is does not take place until until the until the each orbital gets one electron in each क्या कहा समझाता हूँ लिख लो पहले pairing of electron pairing of electron R does not take place until the each orbital gets one electron इन्होंने क्या कहा example लेके ही समझते है मैं बात करता हूँ किसके बारे में वह या P4 के बारे में P4 चार इलेक्ट्रों है P सबसेल में कितनी और्बिटल है या तीन और्बिटल है ना पी सबसेल में तीन और्बिटल है चलो यह मैंने तीन और्बिटल डो कर ली मैं दो पोसेलिटी डो कर रहा हूँ इलेक्ट्रों एरेंज करके कौन सी वाली सही है आप बताना मुझे कौन सी वाली सही है आप बताना यहाँ पर मैंने दो इलेक्ट्रों रख दिये पहला, दूसरा, तीसरा और चोथा यह एक पोसेलिटी है पहला, दूसरा, तिसरा और चोथा चेक कर ला कौन सी वाली सही है A सही है या B वाली सही है यह आपको बताना है मैं कहता हूँ A सही है जिन्होंने A कहा ना वो सोरी सो गलत है बया आप सब लोग गलत है मैंने आपको बहकाने के लिए ही कहा था कि A सही है, यह सही नहीं है मैं जानता हूँ B सही है क्यों बया, क्योंकि जिसमें maximum number of electron अनपेर रहते है maximum number of electron अनपेर रहते है न, वो electron का arrangement सही है उन्स रूल के मुताब से उन्स रूल के हिसाब से यही सही है क्यों चेक कर दो इसकी spin multiplicity चेक करनी है हमें क्या spin multiplicity चेक करके बताओ भया क्या आएगी इसकी n प्लस 1 इसकी आएगी 1 इसकी n प्लस 1 की value क्या आएगी number of 1 पेर electron 2 है न इसमें number of 1 पेर electron 2 है सबसे ज्यादा spin multiplicity कि इसकी आई, B की तो B हमारा सही आंसर है इन्होंने insert कहा क्या इन्होंने क्या कहा मालूम है आपको कि आपको electron arrange करते जाने है electron एक-एक electron पहले distribute करते जाना है जब तक सभी cell में ये सब cell जो आपको orbital दिखाई दे रही है ये सभी orbital में पहले से एक-एक electron arrange करते जाने है जब तक सभी में एक-एक इलेक्ट्रोन नहीं आदे रहा तब तक पेरिंग मत करना केस है मुझे इसमें टोटल चार इलेक्ट्रोन एड करवाने है कितने चार इलेक्ट्रोन तो सब में पहले सेल कितने है हमारे पास सबसेल तीन है ना पहले में एक डालो दूसरे में डालो तिसरे में डालो सभी में एक एक आ गई है फिर ही पेरिंग करना स्टार्ट करो इसमें पहले में ने क्या किया पहले पेरिंग करवा दिया और एस से डाइरेक्ट पेरिंग नहीं करवा सकते पहल और्बीटल के एक एक इलेक्ट्रों आ जाए बाद में ही पेरिंग करवाणा थो यही और एस-सी anderes करो तो उसकी spin multiplicity जादा ही आएगी उसकी spin multiplicity क्या आएगी जादा ही आएगी तो भीया आपको यह लिख लेना है चलो वीडियो पोस करके पहले से ही लिख लो यह हुंस रूल इदर रहा हुंस रूल पहले से ही लिख लो चलो वीडियो पोस करके यह रहा आपका complete hunts rule यह आपको वीडियो पोज करके complete लिख लेना है चल तो अब हम बात करते हैं थड़ नंबर यह दूसरा रूल के बारे में तो बात कर लिए अब हमने बात करते हैं थड़ नंबर के बारे में जो important rule है title लगा दिजिए तीसरा रूल थड़ नंबर रूल पावली पावली एक्सक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपाल यह रूल क्या कहता है पावली एक्सक्लूजन प्रिंसिपाल क्या कहता है लिख यह लिख यह रूल ऐसा कहता है all 4 quantum number all 4 quantum number 4 any 2 electron of same atom of same atom 2 atom के कोई भी एक atom के 2 electron ले ले लेना कोई भी अलगी electron लेलेना उसके 4 के 4 quantum number all 4 quantum number of any two electron of same atom are never equal never equal वो कभी जिन्दगी में भई आप same नहीं आएंगे कभी भी same नहीं आएंगे क्या कोई भी atom है उसके ही दो electron लेने हैं आपको कोई भी atom के दो electron ले लो कोई भी मर्जी चाहे वो दो इलेक्रोन ले लेना उसके चारो के चारो कॉंटम नंबर जिन्दिगी में सेम नहीं होंगे चारो के चारो कॉंटम नंबर जिन्दिगी में सेम नहीं होंगे और ये नहीं ही होते चेक कर लेना है कोई भी एटम के दो इलेक्रोन ले लेना और यहां से यह जो कहते हैं ना इन्होंने चेलेंज लगा के कहा इनोर्गेनिक में इन्होंने यह पाउलिंग भाई ने चेलेंज लगा के कहना कि आपकी ताकात हो ना तो मेरा रूल चेंज करके बताओ यह ब्रेक करके बताओ जिंदगी में इनोर्गेनिक केमेस्ट्री में इ वैनि भूल से भी हो गया. तो घर बढ़ हो जाएगी पाप लग सकता है आपको. यह भया हमें स्राप दे देंगे. यह भया हमें स्राप दे देंगे. तो मैं यहाँ लिख सकते हैं. एक्स्क्लूजन प्रिंसीपल. नेवर वाइलेंड. इसका उलंगन जिन्दगी में मत करना दोस्तो इसका उलंगन आप जिन्दगी में कभी भी मत करना यह पावलिंग एक्सक्लोजन प्रिंसिपल का इन्होंने जो बात कहिए वो 100% सही ही सही है इन्होंने क्या कहा आईए देखते है एक्जामपल के साथ देखते है इन्होंने कहा कि कोई भी दो electron ले ले लेना same atom के उसके चारो के चारो quantum number जिन्दगी में same नहीं होंगे check करते हैं आईए न cross verification तो हमारे मानुजात का जनम सी दृतिकार है cross verification करना check कर लेते cross verification मैं n, l, m और s ये चारो quantum number की बात करता हूँ मैंने n की value ले ली 2 क्या ले ली n की value ले ली 2 तो l की value क्या कितनी l की value possible है तो कि भाया 0 possible है और 1 possible है ये 2 ही है क्योंकि n, l की value क्या है भाया, l की value तो कि 0 से n-1 तक आ सकती है 0 से n-1 तक तो इतनी तो हमने ले ली m की value क्या है तो कि भाया minus l से लेके plus l तक तो यहाँ 0 से 0 आयेगी इसकी value क्या आ सकती है minus 1, 0 और plus 1 आ सकती है minus 1, 0 और plus 1 इसकी value या तो plus 1 by 2 होगा या तो plus 1 by 2 होगा या तो minus 1 by 2 होगा यही possible है ना अब मैं क्या कहता हूँ चलो अब मैं यहाँ पे है ना box रख देता हूँ यहाँ पे भी electron रख के check करते हैं एक काम करना मेरे साथ रहना मैं आपको electron रख के check करवाता हूँ मैंने ध्यान देना इधर पहला electron रख दिया इधर पहला electron रख दिया है चलो फर्स्ट यह पहला फर्स्ट electron के बारे में बात करता हूँ first electron उसके लिए n की value l की value m की value स की value बताओ पहले electron के लिए n की value क्या है तो जो बहुणी है ये पहला electron जो रखा न उसके लिए l की value 0 है m की value 0 है s की value और हम by default एशा consider करते हैं कि जो up spin है उसके लिए plus 1 by 2 लेते है जो down spin electron है उसके लिए minus 1 by 2 लेते है तो यहाँ S की value क्या आएगी plus 1 by 2 आजाएगी S की value क्या आगई plus 1 by 2 ध्यान से देखना है, समझते जाना और यही shear, यही orbital में मैं दूसरा electron रख देता हूँ चलो, मैंने यहाँ green color का electron blue color का रखते हैं ना second electron second electron second electron के बारे में मुझे लखाना भया second के लिए उसके लिए n की value तो 2 ही आएगी बया, n की value तो 0 ही आएगी m की value भी 0 आएगी लेकिन, देखो अरे यह तो 3 के 3 सेम आगए क्या 4 सेम आएगा, नहीं आएगा क्यूँ, अब इसके लिए minus 1 by 2 हो जाएगा क्या हो जाएगा भया, minus 1 by 2 हो गया इसकी value देखो, पहला electron जो रखा और दूसरा electron इसमें 4 के 4 कभी भी सेम नहीं आएगे, 4 के 4 जिंदगी में सेम नहीं आएगे, ठीक वे सही, इधर ध्यान दोना, इधर ध्यान दोना, मैंने इसमें पहला electron रख दिया, ध्यान देना यह orbital की minus 1 by 2 यह 0 है, और यह plus 1 है M की value इतनी ही है न इतना है, चलो इसके लिए मुझे N की value लिखाओ N, L, M और S, यह 4 value आपको लिखानी है, N की value इसके लिए तो भाई, 2 ही आएगी L की value, तो कह भले क्या आएगी, N की value minus 1 आएगी, क्योंकि minus 1 orbital में है तो minus 1, M की value क्या आएगी, M की value सोरी, यहाँ पे तो plus 1 ही आएगी यहाँ पे minus 1 आएगी S की value, plus 1 by 2 हो गएगा plus 1 by 2, मान लिजे यहाँ पे दूसरा electron रख दिया तो यहाँ तो 2, यहाँ पे 1 यहाँ पे 0, यहाँ पे 1 by 2 इसे चेक करते जाना सभी की value कौन सी आएगी अलग-अलग ही आएगी, जिन्दगी में कोई भी सेम एटम के 2 electron, कोई भी सेम एटम के 2 electron जो है उसकी चारो के 4 quantum number, सेम नहीं आते चलो, रखते हैं अब यहाँ तक, मिलते हैं अगली lecture में, तब तक यह आपकी book में लिक लेना, मेहनत करते रेना मिलते हैं next lecture में कुछ नएया सिखेंगे inorganic chemistry में Thank you very much